प्रथम विश्व युद्ध से पहले किसी को यह अंदाज़ा नहीं होगा कि लगभग सभी देश एक साथ इस युद्ध में कूदेंगे। इस युद्ध में मरने वालों की संख्या से इस युद्ध की बर्बादी का हिसाब लगाया जा सकता था। इससे पहले सिर्फ़ लड़ाइयाँ होती थी। यह एक भीषण युद्ध था। युद्ध से सिर्फ़ युद्ध ही उत्पन्न हुआ और ऐसा हुआ कि आज के समय पता नहीं तीसरा विश्व युद्ध कब हो उठे। चलिए देते हैं आपको फ़र्स्ट वर्ल्ड वार की पूरी जानकारी। प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई 1914 को शुरू हुआ था। इस विश्व युद्ध को Great वार या ग्लोबल वार भी कहा जाता है। उस समय ऐसा माना गया कि इस युद्ध के बाद सारे युद्ध खत्म हो जाएँगे। इसे war to end of all wars भी कहा गया। कहा जा रहा था कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद सारे युद्ध समाप्त हो जाएँगे, पर इस युद्ध के 20 साल बाद ही द्वितीय विश्व युद्ध भी शुरू हो गया। World War 1 में हम आपको बताते हैं कि किन किन शक्तियों में यह युद्ध हुआ। इस युद्ध में एक तरफ़ अलाइड शक्ति और दूसरी तरफ़ सेंट्रल शक्ति थे। अलाइड शक्ति में रूस, फ्रांस, ब्रिटेन, संयुक्त राष्ट्र america और जापान आदि देश थे। america इस युद्ध में साल 1917-18 में आया। सेंट्रल शक्ति में केवल तीन देश मौजूद थे। ये तीन देश ऑस्ट्रो हंगेरियन, जर्मनी और ओटोमन एम्पायर था। उस समय ऑस्ट्रो हंगरी में हैब्सबर्ग नामक वंश का शासन था। आज ओटोमन तुर्की का इलाका है। इस खतरनाक विश्व युद्ध में युद्ध का कोई एक कारण नहीं हो सकता था। इसमें कई कारण थे जिन्होंने दुनिया को देखने और समझने का तरीका पूरी तरह से बदल दिया था। तो आइए जानते हैं फ़र्स्ट वर्ल्ड वार के युद्ध के कारण। सबसे पहला कारण जो सामने आता है वो है सैन्यवाद। हर देश ने खुद को आधुनिक हथियारों से लैस करने का प्रयास किया। सभी देशों ने उस समय आविष्कार होने वाले मशीन गन, टैंक, बंदूक, तीन बड़े जहाज़, बड़ी आर्मी का कॉन्सेप्ट आदि लाया गया। इन सभी चीज़ों में ब्रिटेन और जर्मनी दोनों काफ़ी आगे थे। इनके आगे होने की वजह से इन देशों में औद्योगिक क्रांति का बढ़ना था। औद्योगिक क्रांति से यह देश बहुत अधिक विकसित हुए और अपनी सैन्य क्षमता को बढ़ाया। इन दोनों देशों ने अपने इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्सेस का इस्तेमाल अपनी सैन्य क्षमता को बढ़ाने के लिए किया, जैसे बड़ी बड़ी विभिन्न कंपनियों में मशीन गन का, टैंक आदि के निर्माण कार्य चलने लगे। यहीं से ही मॉडर्न आर्मी का कॉन्सेप्ट शुरू हुआ था। यूरोप में 19वीं शताब्दी के दौरान शक्ति में संतुलन स्थापित करने के लिए विभिन्न देशों ने अलायंस अथवा संधियाँ बनानी शुरू की। इस समय कई तरह की संधियाँ गुप्त रूप से होती थी। तो आइए बताते हैं फ़र्स्ट वर्ल्ड वार में हुई इन संधियों के बारे में। साल अठारह में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और इटली के बीच संधि हुई थी। साल 1907 में फ्रांस, ब्रिटेन और रूस के बीच ट्रिपल इंटेंट हुआ। साल 1904 में ब्रिटेन और रूस के बीच कॉर्डियल इंटेंट नामक संधि हुई। इसके साथ रूस जुड़ने के बाद ट्रिपल इंटेंट के नाम से जाना गया। उस समय पश्चिमी यूरोपीय देश चाहते थे कि उनके कॉलोनीज या विस्तार अफ्रीका और एशिया में भी फैले। इस घटना को स्क्रैम्बल ऑफ़ अफ्रीका यानी अफ्रीका की दौड़ भी कहा गया। मतलब था कि अफ्रीका अपने जितने अधिक क्षेत्र बचा सकता है बचा ले, क्योंकि उस समय अफ्रीका का क्षेत्र बहुत बड़ा था। यह समय 1880 के बाद का था, जब सभी बड़े देश अफ्रीका पर कब्जा कर रहे थे। इन देशों में फ्रांस, जर्मनी और हॉलैंड, बेल्जियम आदि थे। इन सभी देशों का नेतृत्व ब्रिटेन कर रहा था। ब्रिटेन का उस समय काफ़ी देशों पर कब्जा था और वह काफ़ी सफल देश था। पूरी दुनिया के 25 प्रतिशत हिस्से पर ब्रिटिश शासन का राजस्व था। इस 25 प्रतिशत क्षेत्र की वजह से इनके पास बहुत अधिक संसाधन आ गए थे। इसकी वजह से इनकी सैन्य क्षमता में बहुत वृद्धि हुई।
राष्ट्रवाद। 19वीं शताब्दी में देशभक्ति की भावना पूरे यूरोप में थी। जर्मनी, इटली, अन्य बाल्टिक देश आदि जगह पर राष्ट्रवाद पूरी तरह से फैल चुका था। इस वजह से यह युद्ध ग्लोरी ऑफ वॉर कहलाया था। इन देशों को लगने लगा कि कोई भी देश लड़ाई लड़के और जीत के ही महान बन सकता है। इस तरह से देश की महानता को उसके क्षेत्रफल से जोड़ के देखा जाने लगा। इस युद्ध के कुछ महत्वपूर्ण कारण भी थे। आर्कड्यूक फ्रांस फर्डिनांड ऑस्ट्रेलिया के राजकुमार थे। इन पर जून 1914 को गर्विलो प्रिंसिप नामक आदमी ने हमला कर इन्हें मार दिया था। इस हत्या के बाद साइबेरिया को धमकी मिलनी शुरू हुई। ऑस्ट्रिया को ऐसा लगता था साइबेरिया जो कि बोस्निया को आजादी दिलाने में मदद कर रहा था, इस हत्या में शामिल है। ऑस्ट्रिया ने इस हत्या के बाद साइबेरिया को अल्टीमेटम दिया कि वे जल्दी आत्मसमर्पण कर दे और साइबेरिया ऑस्ट्रिया के अधीन हो जाए। इस मसले पर साइबेरिया ने रूस से मदद मांगी और रूस को बाल्टिक्स में हस्तक्षेप करने का एक और मौका मिल गया। ऐसा होते देख धीरे धीरे यह दो देशों की लड़ाई न होकर विश्व युद्ध में बदल गया। वहीं दूसरी ओर बाल्कन क्षेत्र में भी अस्थिरता थी। उसे यूरोप का पाउडर केक कहा जाता है। पाउडर केक का मतलब बारूद से भरा कंटेनर होता है, जिसमें कभी भी आग लग सकती है। यूरोप, अफ्रीका और एशिया में कई मोर्चों पर संघर्ष शुरू हुआ। पश्चिमी मोर्चे में जर्मनों ने ब्रिटेन, फ्रांस और वर्ष 1914 के बाद अमेरिकियों के साथ संघर्ष किया। पूर्वी मोर्चा में रूसियों ने जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगेरियन सेनाओं के खिलाफ युद्ध लड़ा। वर्ष 1914 में वर्ष 1914 में थोड़े समय के लिए जर्मनी को युद्ध में बढ़त हासिल हुई। इसके बाद पश्चिमी मोर्चा स्थिर हो गया और एक लंबा तथा क्रूर युद्ध शुरू हो गया। इस बीच पूर्वी मोर्चे पर जर्मनी की स्थिति मजबूत हो गई, लेकिन निर्णायक रूप से ऐसा नहीं हुआ। वर्ष 1917 में दो घटनाएं घटित हुई जिन्होंने संपूर्ण युद्ध का रुख ही बदल दिया। america मित्र राष्ट्रों के बेड़े में शामिल हो गया। वहीं दूसरी ओर रूसी क्रांति के बाद रूस युद्ध से बाहर हो गया और उसने एक अलग शांति समझौते पर हस्ताक्षर कर दिया। इस युद्ध में लगभग तेरह लाख भारतीय ब्रिटिश आर्मी की तरफ से लड़ रहे थे। यह भारतीय सैनिक फ्रांस, इराक, इजिप्ट आदि जगहों पर लड़े, जिसमें लगभग पचास हजार सैनिकों को शहादत मिली। तीसरे एंग्लो अफगान वार और प्रथम विश्व युद्ध में शहीद हुए सैनिकों की याद में इंडिया गेट का निर्माण किया गया। एक भारतीय पैदल सैनिक का मासिक वेतन उस समय महज ग्यारह रुपए था। युद्ध में भाग लेने से यह आय बढ़ा दी गई थी। फर्स्ट वर्ल्ड वार में भारत का रोल भी अहम था। फर्स्ट वर्ल्ड वार में युद्ध की समाप्ति और परिणाम बहुत भयावह रहे। 1918 में जर्मन आक्रमण के बाद मित्र देशों के पलटवार ने जर्मन सेना को निर्णायक वापसी हेतु मजबूर कर दिया। अक्टूबर नवंबर 1918 में तुर्की और ऑस्ट्रिया ने आत्मसमर्पण कर दिया, जिससे जर्मनी अकेला पड़ गया। बाद में जर्मनी की हार हुई और वहां सत्ता भी बदली। नई सत्ता के आने से जर्मनी ने युद्ध विराम के घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर किए और यह प्रथम विश्व युद्ध 11 नवंबर 1918 को जाकर खत्म हुआ। इस विश्व युद्ध में एक करोड़ दस लाख सिपाही और लगभग 60 लाख आम नागरिक मारे गए। इसमें मरने वालों की संख्या एक करोड़ सत्तर लाख थी, वहीं दो करोड़ घायल हुए थे। इस युद्ध ने पूरी दुनिया को आर्थिक मंदी में भी धकेल दिया था। इस युद्ध के बाद america एक विश्व शक्ति बनकर उभरा था। प्रथम विश्व युद्ध के बाद भाईचारा और शांति बने रहे, इसलिए कुछ शांति समझौते थे। आइए फर्स्ट वर्ल्ड वार में जानते हैं कौन सी संधि हुई थी। पहली संधि जो हुई थी वो थी पेरिस शांति सम्मेलन। विश्व युद्ध में जर्मनी और उसके सहयोगी देश ऑस्ट्रिया, तुर्की, हंगरी आदि की हार हुई तथा उस युद्ध का अंत पेरिस शांति सम्मेलन के साथ हुआ, जिसमें पराजित राष्ट्रों के साथ समझौते के रूप में पांच संधियां की गई। वर्साय की संधि सभी संधियों में सबसे महत्वपूर्ण थी वर्साय की संधि, जिसे ब्रिटेन ने जर्मनी के साथ किया। इसकी सभी शर्तों को जर्मनी के लिए स्वीकार करना अनिवार्य कर दिया। प्रथम विश्व युद्ध के बाद विजयी मित्र राष्ट्रों ने जर्मनी के भविष्य का फैसला किया। जर्मनी को वर्साय की संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए मजबूर किया गया था। इस संधि के तहत जर्मनी को युद्ध का दोषी मानकर उस पर आर्थिक दंड लगाया गया। राष्ट्र संघ की विफलता। राष्ट्र संघ की स्थापना वर्ष 1919 में एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रूप में विश्व शांति को बनाए रखने के लिए की गई थी। इसमें सभी देश इसमें शामिल नहीं हो सके। वर्ष 1930 के दशक की विश्वव्यापी आर्थिक मंदी ने यूरोप और एशिया में अलग अलग तरीकों से अपना प्रभाव डाला। यूरोप की अधिकांश राजनीतिक शक्तियां जैसे जर्मनी, इटली, स्पेन आदि अधिनायकवादी और साम्राज्यवादी सरकारों में स्थानांतरित हो गए। आशा करता हूँ आपको फर्स्ट वर्ल्ड वार की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।